हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए बच्चों, जैसा कि हमारा जो हमने ब्रह्मास्त्र सीरीज चलाया है अपना कक्षा दस के बच्चों के लिए, तो हमने सोचा कि बच्चे बहुत दिन से कह रहे थे सर जी कोई मॉडल पेपर या बोर्ड के पेपर टाइप का कुछ सॉल्व करवा दीजिए, तो उससे क्या होगा कि हमारा जो है थोड़ा बहुत हमको आइडिया लग जाएगा कि किस प्रकार से हमारा पेपर में क्या क्वेश्चन आएंगे और क्या होंगे। तो देखिए बच्चों, किसी भी प्रकार की समस्या या चिंता लेने की ज़रूरत नहीं है, जो भी होगा देखा जाएगा। लेकिन अभी अभी हमको यूपी बोर्ड वेबसाइट से पता चला कि एक मॉडल पेपर जो कि लॉन्च हो गया है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए आज हमने सोचा कि आप सभी का एक मॉडल पेपर सॉल्व करा दिया जाए। तो ये हमारा, आप लोग समझ सकते हैं कि अभी जस्ट आज सुबह ही, मतलब अट्ठाईस दिसंबर को ये वीडियो बन रही है, तो अट्ठाईस दिसंबर की सुबह का ही यह मॉडल पेपर यूपी बोर्ड के वेबसाइट पे अवेलेबल है। तो वहीं से ही हमने जस्ट इसको उठाया है और उसके बाद में आप सबके लिए हमने ये वीडियो सोचा हम बना दें थोड़ा बहुत, जिससे बच्चों को बहुत ज़्यादा फायदा मिल जाए। तो देखिए, मेन तो बोर्ड का पेपर ये है नहीं, है तो मॉडल पेपर ही। मॉडल पेपर का मतलब ये होता है कि आप लोगों को इसी के आधार पे ही अपने बोर्ड में प्रदर्शन करना होगा। लेकिन अभी से ही, जैसे मैं मान लीजिए जब अभी इसको तुरंत सॉल्व करवाने चल रहा हूं, तो जब इसको मैं सॉल्व करवा रहा हूंगा, मतलब वीडियो के बीच में जब भी मैं बोलूंगा कि ये क्वेश्चन मैं करवाने चल रहा हूं, तो आप लोगों का काम ये है कि आप वीडियो को तुरंत वहां पे पॉज करिए, खुद से आंसर देने की कोशिश करिए और उसके बाद में आप लोग मुझे बताइए कि आपका सही है या गलत है। इसको आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं, या लाइव वीडियो नहीं है, रिकॉर्डेड है, तो लास्ट में आप बता सकते हैं कि आपने कितने नंबर का सॉल्व किया है। तो आइए बच्चों, इसी के साथ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप लोगों का एक बार फिर से हमारे बहुत प्यारे से channel R S P study point पे हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, गूगल है, कहीं भी आप हमारे चैनल को देख सकते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपका जो पेपर है वह मार्च में ही होगा। इस बात को बहुत विशेष तरीके से सुनिए कि बहुत सारे चैनल फर्जी वीडियो बना रहे हैं कि पेपर कब होगा, क्या होगा, नहीं होगा, कहाँ होगा, कैसे होगा, कुछ नहीं, जो होगा सब देखा जाएगा। लेकिन पढ़ाई आपका कंपलसरी है और आपको पेपर में बढ़िया से बढ़िया प्रदर्शन करना है। तो उसी को मद्देनजर रखते हुए आइए एक बार फिर से हम लोग अपने चैनल पे आपका स्वागत करते हुए, आपका जो देखिए समय लिखा है यहाँ पे तीन घंटा पंद्रह मिनट। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे जो आपका समय है वो है आपका तीन घंटा पंद्रह मिनट। तो तीन घंटा पंद्रह मिनट का मतलब ये होता है, देखिए ये यहाँ पे आपका, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो तीन घंटा पंद्रह मिनट आपको बोर्ड में मिलता है, जिसमें से आप लोगों को यूज क्या करना है आपका, आप लोगों को पंद्रह मिनट पहले पढ़ने को दिए जाएंगे, आपको पंद्रह मिनट पहले पढ़ने को मिलेगा। तो जिसमें कि आपको पंद्रह मिनट में अपना नाम लिख लेना है कॉपी में, बढ़िया तरीके से उसको पढ़ लेना है और उसके बाद में आप जो चाहें वो करें। तो जैसा कि जब भी आप लोग अपने एग्जाम हॉल में जाएंगे पेपर देने, तो वहाँ पे आपको तुरंत ही ये देखने को मिलेगा कि टीचर आपको कहेगा रोल नंबर भर लो, कॉपी भर लो। तो उसकी वीडियो भी हम आपके लिए जल्द लाएंगे कि किस प्रकार से आप लोगों को क्या करना है। लेकिन उससे पहले पंद्रह मिनट आपको बड़े ही आराम से दे देने हैं अपने पूरा कॉपी फिल करने में। रोल नंबर बड़े कायदे से भरिएगा, नहीं तो नंबर में आपको बाद में समस्या होगी। तो उसके बाद आपको देखिए नीचे लिखा रहेगा आपका पूरा निर्देश। निर्देश में क्या रहेगा बच्चों, निर्देश में आप लोगों को पूरी जानकारी दी जाएगी। पूरी जानकारी किस प्रकार से दी जाएगी, देखिए आइए देखते हैं यहाँ पे कि देखिए आपका क्या लिखा है कि प्रारंभ के क्या है ये बच्चों, देखिए प्रारंभ के पंद्रह मिनट वाला जो ये लिखा है लाइन कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। अब जब ये आपका प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित वाला जो समय है जब आपको ये दे दिया गया है, तो इसमें आपको क्या करना है कि इसमें आपका जो निर्धारित समय है इसमें आपको बड़े अच्छे से पेपर दे दिया जाएगा, उसको पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद क्या करना है, देखिए क्वेश्चन आपका जो है वो दो खंड में रहेगा, आ रहेगा तथा बा रहेगा, मतलब ए बी दो सेक्शन में रहेगा। तो सेक्शन वाला भी आप लोग यहाँ पे पार्ट देख सकते हैं बड़े आराम से। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, आ तथा बा खंड में विभाजित रहेंगे। अब देखिए आ तथा बा खंड में आपका जो है ये विभाजन पूरा हो गया। अब उसके बाद देखिए उसके बाद हमसे क्या कहता है, उसके बाद कह रहा है कि अगर आपको पेपर में आपके ओ एम आर सीट दे देगा तब तो कोई बात नहीं है, और नहीं तो आप लोगों को देखिए यहाँ पे ओ एम आर वाली लाइन लिखी है, नहीं तो आपको क्या करना है कि अपने ही देखिए इसमें लिखा है काले बाल पॉइंट पेन से, एक पेन आती है बाल पेन, ठीक आप लोगों ने यूज किया होगा, उसी से बड़े आराम से आपको जितने भी हैं यहाँ पे ओ एम आर में भरने होंगे, या तो आपको कॉपी में ही आपके गोला बना के जितना भी स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन है आपके सेक्शन ए के आ के, जिसमें आपको बहुविकल्पीय क्वेश्चन मिलेंगे, जिसका चार चार क्या रहेगा, चार चार उनका ऑप्शन रहेगा, जिसमें कोई एक सही रहेगा उसी को कंफर्म करना है। अब आइए उसके नीचे चलें तो उसके नीचे देखिए क्या है कि खंड आ मतलब सेक्शन ए में बहुविकल्पीय प्रश्न जो हमने आपको बताया वो यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है। एक नंबर के लिए अंक निर्धारित किए गए हैं, क्योंकि जितने क्वेश्चन उतना एक नंबर। और Model paper हमने यही क्यों उठाया है, सबसे जरूरी बात यह है बच्चों, तो सबसे जरूरी बात यह है इसलिए क्योंकि इसमें आपका बहुविकल्पीय जरूरत से ज्यादा दिया गया है, मतलब मतलब आपका पेपर में क्वेश्चन फंसने का चांस यहाँ से बहुत ज़्यादा होने वाला है। बहुत शानदार बात हो गई यहाँ तक। अब देखिए इसके बाद क्या है, आपसे क्या कह रहा है हमारा नीचे वाला कि प्रश्न पत्र के खंड आ के प्रश्नों को हल करने के लिए एक घंटा। बड़ा बेहतरीन चीज यहाँ पे बताया गया है कि बेटा आपको बहुत ज्यादा टाइम नहीं खर्च करना है, ज्यादा से ज्यादा आपको खर्च करना है एक घंटा, ठीक। उसके बाद में क्या करना है आपको, उसके बाद में आपको देखिए नीचे दिया गया है कि दो घंटे का समय निर्धारित है किसके लिए, बा के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, और प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके निर्धारित अंक दिए गए हैं। निर्धारित अंक वाला देखिए यहाँ पे हम आपको क्लियर करवाएं तो थोड़ा नीचे आएंगे तो देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे क्या देखना है हमको कि ये देखिए यहाँ पे एक नंबर, ये यहाँ पे एक नंबर, यहाँ पे पूरा पूर्णांक बीस नंबर। तो यही सब है कि जितना क्वेश्चन है उसी के आगे लिखा गया है। अब ये सब तो हो गया पूरा निर्देश जो कि हमने जल्द से जल्द कंप्लीट करवाना चाहा और हो गया है यहाँ तक। अब देखिए मेन क्वेश्चन पे आइए हम लोग चले चलते हैं। तो मेन क्वेश्चन हमसे क्या कहता है बच्चों, मेन क्वेश्चन हमारा देखिए सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है कि देखिए यहाँ पे देखिए क्या लिखा है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं, ठीक। तो भारतेंदु, द्विवेदी, शुक्ल या शुक्लांतर। अब आपको क्या करना है, वीडियो पॉज करिए, सही उत्तर खुद से पहले सोचिए, उसके बाद फिर मैं आपको बता रहा हूं। तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो आप लोगों के लिए हो जाएगा क्या, तो आप लोगों का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका द्विवेदी युग, ठीक। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा द्विवेदी युग है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा देखिए, दूसरा क्या है बच्चों, दूसरा हमसे कहता है कि चिंतामणि किस विधा की रचना है। चिंतामणि जो है वो किस विधा की रचना है, तो चिंतामणि आपका जो है वो देखिए किस विधा की रचना है, तो चिंतामणि आपका निबंध हो जाएगा। हमने कहा है बार बार नहीं बताएंगे, वीडियो पॉज करिए, खुद देखिए, फिर हमसे सीखिए आप लोग जितना भी सीख पाइए। अब इसके आगे क्या कहता है हमसे, इसके आगे हमारा है कि गबन किसकी रचना है। आप लोगों के लिए एक बहुत जरूरी बात यह है कि हमारा जो जीवन परिचय का महासीरीज जो कि R S P study point की तरफ से शुरू किया गया है, उसमें बहुत चुनिंदा लेखकों का जो कि आपके किताब में दिए गए हैं उन सब का जीवनी हम लोग पढ़ा रहे हैं। तो वहां पे जब आप लोग जाएंगे, कहाँ पे, R S P study point channel जैसे ही आप लोग खोलेंगे तो उसके प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको जीवन परिचय की महासीरीज दिखेगी। वहां पे आपको बहुत बेहतरीन लेखकों का जीवनी देखने को मिलेगा। जब आप लोग जीवनी देखेंगे तो जीवनी के साथ साथ उनके जीवन परिचय में आपको बहुत जरूरी जरूरी रचनाएं उनकी बताई गई हैं और उनकी रचनाओं को देखते हुए आप लोग इस क्वेश्चन में बड़े बढ़िया तरीके से टिक लगाएंगे। और टिक आपका क्या होगा, तो आपका जो टिक है वो हो जाएगा एक सेकंड रुकिए, लगा दे रहे हैं बड़े आराम से। मुंशी प्रेमचंद्र हो गया, ठीक। तो गबन के रचनाकार कौन है? मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। अब थोड़ा सा आइए नीचे चलते हैं, और नीचे चलने के लिए क्या करना है, कुछ नहीं, स्क्रीन को सरका देंगे। अब देखिए चौथा क्वेश्चन है, शुक्ल युग की समयावधि क्या है या समय सीमा क्या है? शुक्ल युग की समय सीमा क्या है? तो शुक्ल युग की समय सीमा हमारे हिसाब से आप लोगों को अब तक तो पता लग गई होगी, इतना दिन से आप लोग पढ़ रहे हैं, फिर भी कंफर्म करने के लिए अगर हम आपको बताएं तो उन्नीस सौ उन्नीस से लेके उन्नीस सौ अड़तीस तक जो है इसकी समय सीमा निर्धारित की गई है। पांचवा क्वेश्चन है, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? बहुत बेहतरीन लेखक हैं, उन्हीं की आत्मकथा है। दो चीज आपको यहाँ पे स्पष्ट करवाएं, जो आप जब आप बुढ़े हो जाएंगे तो आप लोग अपनी अपनी आत्मकथा लिखिएगा। आत्मकथा मतलब क्या होता है, आपने अपने जीवन में अपने संघर्षों को किस प्रकार से स्वचालित किया है, किस प्रकार से गुजारा है, कैसे आपने अपना जीवन जिया है, कितना अच्छा उसको आप लोगों ने फॉलो किया है, वो आता है आपका आत्मकथा के अंदर। और जीवनी क्या है बच्चों? तो जीवनी का मतलब ये होता है कि जीवनी जो कि हमारे जीवन परिचय को कोई दूसरा लिखे। जैसे मान लीजिए हम ए पी जे अब्दुल कलाम साहब की जो जीवन परिचय है उसको हम अपने द्वारा लिखें, वो उनकी जीवनी है। अगर ए पी जे अब्दुल कलाम साहब अपना जीवन परिचय अपने ही हाथ से लिख दें, वो उनकी आत्मकथा हो जाएगी। और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आत्मकथा, जो कि डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथा नीड़ का निर्माण फिर है। बहुत शानदार, बहुत शानदार। अब देखिए अगला हमारा जो प्रश्न है, प्रश्न जीरो छह, वो हमसे क्या कहता है? तो हमसे कह रहा है कि प्रिय प्रवास, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? ये आप लोगों को पता होनी चाहिए। प्रिय प्रवास बहुत बेहतरीन रचना है, बहुत खतरनाक क्वेश्चन में पूछी जाती है। इसके लेखककार और इसका युग दोनों ही आपको कंफर्म होना चाहिए। तो आपका द्विवेदी युग का रचना हो जाएगा प्रिय प्रवास। उसके बाद देखिए मधुशाला किसकी रचना है? तो मधुशाला, आहा क्या बात है, मधुशाला मतलब डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन की जीवनी या उनकी आत्मकथा जिसमें उन्होंने अमृत घोल दिया है, जिसमें वो क्या लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि मदिरालय जाने को घर से चलता है पीने वाला, किस पथ से जाऊं असमंजस में रहता भोला भाला, अलग अलग पथ बतलाते सब पर मैं एक बतलाता हूँ, राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मधुशाला, राह पकड़ तू एक चला चल, पा जाएगा मधुशाला। मतलब बहुत बेहतरीन उन्होंने लाइन लिखी है कि आप लोगों को जीवन में जो भी आप बनना चाहते हैं उसके लिए आपके मन में बार बार ख्याल आते हैं कि डॉक्टर बन जाएं, कि इंजीनियर बन जाएं, नेता बन जाएं, विधायक बन जाएं, जो भी आपको बनना है। मान लीजिए आपको बनना क्या है, आपको बनना है भारत का प्रधानमंत्री, बात खत्म। अब उसके लिए क्या करना है, आपको अभी से ही उस राजनीति के फील्ड में लग जाना होगा और उसमें अपने तन मन और धन, जब आपके पास धन आ जाएगा, अभी पढ़ लीजिए, जब कुछ करने लगेंगे तो धन भी आ जाएगा, तो तन मन धन सब अर्पण, जो भी आपका है उसको सब अपने लक्ष्य के प्रति अर्पण कर दीजिए। तो क्या होगा कि राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मधुशाला। ये बहुत जीवंत लाइन है, हमने सोचा बता दे क्योंकि ये हमको बार बार मोटिवेट करती है और आप लोगों को भी मोटिवेशन का जरूरत पड़ता होगा, तो ये आपका मोटिवेशन हो गया। अब देखिए प्रश्न आठ हमसे क्या कहता है कि भारत भारती किसकी रचना है, तो ज्यादा इस पे बात नहीं करेंगे, मैथिली शरण गुप्त जी की भारत भारती हमारी रचना हो जाती है। अब देखिए बच्चों, उसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो हमसे क्या कहता है, अगला क्वेश्चन जो हमारा है कि आधुनिक काल कब से कब तक चला। तो आधुनिक काल मतलब जो चल रहा है, तो इसका ऑप्शन पहला ही हो जाएगा कि सन अठारह सौ तिरालीस से अब तक, क्योंकि आधुनिक मतलब होता है जो अभी चल रहा है और जो चल रहा है वो कभी खत्म होगा नहीं, तो अठारह सौ तिरालीस से माना जाता है और चलेगा ये अनंत काल तक। ठीक, अब देखिए दसवां, मतिराम किस युग के कवि हैं। इसके पहले आपको हम एक चीज स्पष्ट करवा दें कि इसमें जो देखिए हमने अभी आपको पहले ही बताया कि बहुविकल्पीय बहुत ज्यादा दिए गए हैं, बहुत ज्यादा मतलब अरे एकदम भर भर के दे दिए गए हैं, तो बहुविकल्पीय ज्यादा दिए गए हैं, इससे आपको फायदा उठाना है, इसको आपको याद करना है। और उसके बाद में देखिए सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखिएगा, कोरोना आ रहा है बहुत तेजी से, इस चीज को आपको ध्यान में रखना होगा बच्चों। तो उसी के साथ साथ क्या है कि थोड़ा थोड़ा आप लोग इससे जब पढ़ेंगे तो आपको बोर्ड में जहां तक है दस क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आपका बीस क्वेश्चन दिया गया है, तो हम आपको बता रहे हैं कि पांच आपका काव्य खंड से आएगा, पांच आपका गद्य खंड से आएगा। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नोटिस है। अब इसका देखिए आंसर देखिए, तो मतिराम किस युग के कवि हैं, तो मतिराम आपके रीतिकाल के कवि हो जाएंगे। बड़ा खतरनाक क्वेश्चन रहता है, बच्चे परेशान रहते हैं, गुरुजी बता दीजिए, तो इसका डाउट खत्म करिए। रीतिकाल पे आपको टिक लगा के आगे बढ़ जाना है। हास्य रस का स्थायी भाव क्या है, इतना आसान क्वेश्चन, हास होगा भाई, हास हास, थर्ड वाला ऑप्शन देखिए आप लोग, हास पे टिक लगाइए, हाँ तो हास वाला जो है हमारा हास हो जाएगा। अब देखिए, सोहतोढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नील मणि शैल पर आतप पर्यो प्रकाश। तो मनो, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, मनो नील मणि शैल पर। तो मनु मानो जनु जानो जहां भी आएगा वहां पे आपका एकदम दौड़ता हुआ उत्प्रेक्षा अलंकार तुरंत ही आ जाएगा। तो उत्प्रेक्षा अलंकार आपको लगाना है, ठीक। और कुछ इसका अर्थ और सोचने में टाइम नहीं खराब करना है, इसको आप लोग याद कर लीजिए क्योंकि उत्प्रेक्षा अलंकार का आपका उदाहरण भी ये हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, उसके बाद अगला हमारा जो तेरह नंबर का क्वेश्चन है वो कह रहा है रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो इसमें होते हैं चार। कितने? चार हो जाते हैं। बहुत शानदार, आपको ये लगा के आगे बढ़ना है। फिर देखिए आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। अब देखिए उपसर्ग, उपसर्ग क्या है? तो उपसर्ग इसमें हो जाएगा क्या, देखिए चौथा ऑप्शन आपको बड़ा आ दिख रहा होगा ना, तो हमारे हिसाब से तो वही होगा, बाकी आप कमेंट में बताइएगा कि ये सही है कि गलत है, हम आपका इसमें थोड़ा परीक्षा ले लें, हम सोचे। अब देखिए प्रश्न पंद्रह हमारा क्या है, प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? तो प्रत्यय के बच्चों हमारे दो भेद होते हैं। कितने होते हैं? दो होते हैं, करेक्ट आंसर है। और अगर आपसे कोई पूछे कि दो कौन कौन से होते हैं तो आप बता दीजिए कृत प्रत्यय होते हैं और तद्धित प्रत्यय होते हैं। कृत और तद्धित, कृत और तद्धित। तो ये हमारा साहित्यिक हिंदी के बच्चों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी साहित्यिक हिंदी के बच्चे हमको देख रहे हैं वो एक बार स्पेशल प्रत्यय पे हमको कमेंट मार के बताएंगे कमेंट सेक्शन में। फिर देखिए पीताम्बर में कौन सा समास है? पीताम्बर में कौन सा समास है? तो पीताम्बर में बच्चों आप लोगों का बहुव्रीहि समास हो जाएगा। देखिए द्विगु और द्वंद्व दो प्रकार के समास हैं। दो प्रकार मतलब दो प्रकार हैं समास के, बाकी समास का फॉर्मूला है अब तक दादा। आ से क्या है? अव्ययी भाव है। याद करने का शॉर्ट ट्रिक हम आपको सब बताते चलेंगे इस सॉल्विंग पेपर वाले में। क्या है? अब तक दादा। आ से क्या है? अव्ययी भाव। आ ब बा से बहुव्रीहि, तक में ता से तत्पुरुष, का से कर्मधारय, अब तक दा से दादा, द्विगु द्वंद्व कंप्लीट हो गया आप लोगों का। और जहां भी गिनती आता है जैसे चौराहा तिराहा, दो राहा एक राहा, और क्या है हाईवे नहीं कहिएगा, मतलब चौराहा तिराहा मतलब चार है जिसके राह, और पंचमुखी पांच है जिसके मुख, दस है जिसके आनंद, दसानंद। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते रहिएगा आप लोग। तो दस है जिसका आनंद, उसमें क्या होगा बच्चों? तो दस है जिसका आनंद मतलब क्या होगा? दसानन। और ये है हमारा द्विगु समास। तो जहां भी गिनती बताई जाएगी वहां पे द्विगु समास रहेगा। तो थोड़ा समास के बारे में हमने आपको क्लियर करवा दिया। अब अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो आंसू का तत्सम रूप क्या होता है? तो आंसू का तत्सम रूप आपका पहला वाला हो जाएगा अश्रु। क्या होगा? अश्रु होगा, क्योंकि रोना आंख आंसू ये नहीं हो पाएगा, आपका अश्रु ही हो जाएगा। तो अगर आप लोग को मजा आ रहा हो वीडियो देखने में तो एक बार जोरदार लाइक और सब्सक्राइब ठोक दीजिए वीडियो पे। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्या है, यण संधि का सूत्र है। यण संधि का क्या है, इको, देखिए यहाँ पे गलत लिखा है, होगा तो तीसरा इसका करेक्ट, लेकिन होगा क्या, इसका हो जाएगा आप लोगों का अगर हम करेक्ट बताएं तो देखिए यहाँ पे लिखा है इको यणच, ठीक, इको यणच, तो ये होगा इको आ यणच, यहाँ ई को के बाद आ लगेगा। तो भाई ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, बोर्ड ने रिलीज किया है, इसमें हम कुछ कर नहीं सकते, तो इसका होगा इको आ या णच। तो अब देखिए बच्चों उसके बाद इस पे सही टिक मार दीजिए, तो इको आ यणच हमारा जो है ये सही सही आपका इसका अर्थ, या ये कहें कि सही सही आपका इसका बहुविकल्पीय का शुद्ध शुद्ध उत्तर हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, फलस्य शब्द का वचन एवं विभक्ति बताइए। फलस्य मतलब फल का ये रूप है, आपको बालक और फल का रूप याद करके जाना है। हमको तो अभी तक याद है, लेकिन टाइम हमको अनुमति नहीं दे रही है सुनाने को, तो इसीलिए हम आपको इसका पूरा रूप नहीं सुना रहे हैं। इसका जो सही होगा उसको हम बताएं तो इसकी विभक्ति होगी षष्ठी, और वचन इसका हमारे हिसाब से हो जाएगा बहुवचन। तो षष्ठी विभक्ति बहुवचन अगर कहीं उत्तर, हाँ देखिए दिख रहा है यहाँ पे तीसरे पे षष्ठी विभक्ति बहुवचन हमारा उन्नीस नंबर प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अब देखिए बच्चों अगला हमसे क्या कहता है, अपठत धातु का वचन एवं पुरुष बताइए। तो पठत वाला जो है ना, पठ वाला, पठान पठावा पठामी वाला जो उसका रूप होता है, लृट लकार लोट लकार, तो उसी से भी ये संबंधित है। धातु का वचन एवं पुरुष पूछा है, तो इसका बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। हमारे पेपर में आ गया था, हमारा छूट गया था, इसीलिए हम सौ में निन्यानवे नंबर पर एक नंबर यहाँ कट गया था। तो आपको याद करके जाना है इसका सही क्या होगा बीस वाले का, तो इसका सही हो जाएगा प्रथम पुरुष एक वचन। क्या होगा, प्रथम पुरुष, पुरुष पूछा है ना, तो प्रथम पुरुष हो जाएगा, वचन में एक वचन हो जाएगा। यहाँ पे आपका सेक्शन वन कंप्लीट होता है बीस मिनट तीन सेकंड के अंतर, बहुत तेजी से आपका सॉल्व करवा रहे हैं। और थोड़ा सा अभी व्यवस्था कम होने के कारण आपको जो वीडियो है ये रिकॉर्डेड जा रही है, जैसे ही व्यवस्था ठीक ठाक हो जाती है स्मार्ट बोर्ड पे आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, इसीलिए चैनल का सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा करें बच्चों। तो देखिए उसको सब छोड़िए, पहले देखिए यहाँ पे आपका पेपर जो सॉल्व हो रहा है पूर्णांक पचास में, यहाँ पे जो हमारा खंड बा है उसमें हमारा प्रश्न एक कहता है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के क्या करिए, आपको उत्तर देना होगा। और तीन प्रश्नों का उत्तर किस प्रकार से देना होगा, तो तीन प्रश्नों का उत्तर देखिए यहाँ पे तीन प्रश्न आपके हैं कहाँ, तो तीन प्रश्न आपके जो हैं वो आपके नीचे आपको दिए गए हैं। और तीन प्रश्न क्या क्या है आपके, पहला है उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, दूसरा गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, और तीसरा आपको यहाँ नीचे दिख रहा है लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं। तो अब इसको जब आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। बिल्कुल सही बात है कि एक स्वभाव और रुचि मतलब हमको क्रिकेट पसंद है, आपको क्रिकेट पसंद है, हम दोनों पक्के दोस्त हो, ये जरूरी थोड़ी है। भाई क्रिकेट को कबड्डी वाला अच्छा लग सकता है, जाहिर सी बात है, और समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। क्यों भाई? आप थोड़ा पढ़ने में ठीक है, आपका दोस्त कमजोर है, तो आपका जो कमजोर दोस्त है वो आपका अच्छा मित्र होगा, उसके बजाय कि जो आपका आपसे पढ़ने में अच्छा है। क्यों? क्योंकि जो आपसे पढ़ने में अच्छा है वो आपको, अगर आप उससे अच्छे हैं तो वो आपके साथ रहेगा। अगर दोनों बराबर हैं तो दोनों में कंपटीशन चलेगा, लेकिन एक पढ़ने में अच्छा है एक बेकार है, तो उससे क्या होगा कि दोनों का तालमेल ज्यादा बैठेगा, जिसको ज्यादा आता है वो एक दूसरे को बताते रहेंगे। तो वही कह रहा है कि समाज में विभिन्नता देखकर एक दूसरे की ओर लोग आकर्षित होते हैं। जो गुण हम में नहीं है, हम चाहते हैं कि ऐसा कोई मित्र मिले जिसमें वे गुण हों। बहुत तगड़ी लाइन लिखी है, जिसमें वे गुण हों। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का ढूंढ साथ ढूंढता है, निर्बल बली का, धीर उत्साही का। मतलब जिसमें जो चीज नहीं है वो उसी का ढूंढेगा। जैसे चिंतनशील मनुष्य जो बहुत चीजें सोचता है वो प्रफुल्लित चित्त मतलब जो शांत है वो खुशी आदमी का साथ करेगा, और जो निर्बल जो कमजोर है वो ताकतवर का साथ करेगा, जो धीर मतलब शांत है वो उत्साही का साथ करेगा। उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त युक्ति और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। चंद्रगुप्त कौन? जिसकी महत्वाकांक्षा मतलब उसकी डिजायर क्या क्या पा जाए वो बहुत बड़ी थी, लेकिन उसको सिखाने के लिए गुरु जो थे वो चाणक्य ही थे। तो गुरु से सीखने के लिए हमेशा परेशान रहता था। नीति विशारद अकबर मन बहलाने के लिए बीरबल की ओर देखा करते थे। तो इसमें देखिए आपका पहला क्या है कि सबसे बड़ी चीज आपको ये ध्यान रखनी है इस पूरे में, सबसे पहली चीज क्या ध्यान रखनी है इस पूरे में आपको कि मेन चीज जो है कि यहाँ पे देखिए ये पहली लाइन हमसे कह रही है कि यह कोई बात नहीं वाला। तो इसमें देखिए इसमें आपका ये पहला और दूसरा लाइन जो है इसमें आपको मित्रता दिख रही है। यहाँ पे देखिए रुचि के लोगों में ही मित्रता होती है, जहां भी मित्रता है वहां पे आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो इसका गद्यांश का संदर्भ क्या होगा कि प्रस्तुत गद्यावतरण या प्रस्तुत गद्यांश खंड हमारे हिंदी आरोही पुस्तक के गद्य खंड के कहाँ से लिए गए हैं, तो गद्य खंड के मित्रता नामक पाठ से लिए गए हैं, जिसके रचयिता आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। ये आपका संदर्भ हो गया, पहला क्वेश्चन आपका डाउट क्लियर। दूसरा देखिए बच्चों, दूसरा है उपयुक्त गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या करें। तो व्याख्या वही जहां से हमने इसको देखिए ये येलो कलर में किया है कि यह कोई बात नहीं कि एक स्वभाव और रुचि के लोग में ही मित्रता हो, जो कि हमने अभी आपको समझाया कि जो जिसके पास जो चीज है वह उसका साथ थोड़ी करेगा, जो चीज उसके पास नहीं है वो उसका साथ करेगा। जैसे समाज में अलग अलग जैसे लोग हैं तो वो एक दूसरे का साथ करते हैं। जरूरी नहीं कि जिसको क्रिकेट पसंद है वो क्रिकेट वाले लड़के का ही साथ करे, हो सकता हो कोई बढ़िया साइकिल चलाता हो, क्रिकेट खेलता हो, दोनों हो, और वो क्या है फुटबॉल खेलता हो, उसमें दोस्ती हो जाए। तो दोस्ती थोड़ी किसी चीज के लिए जरूरी है कि उसके अंदर वो क्वालिटी हो या ना हो, यही चीज इसमें बताया गया है। अब देखिए अगला क्या है कि लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं। क्यों? क्योंकि उससे उसकी सुरक्षा होगी और दूसरी चीज उससे उसको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। या अथवा में देखिए बच्चों क्या है, तो अथवा वाला जो है ये ममता पाठ से लिया गया है। इसमें बहुत फेमस पाठ है जो कि जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखा गया है। तो इसके अगर गद्यांश के संदर्भ की बात करें तो इसमें आप लिख सकते हैं कि प्रस्तुत गद्य खंड हमारे हिंदी आरोही पुस्तक के गद्य खंड के ममता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखककार जयशंकर प्रसाद जी हैं। ये इसका संदर्भ हो गया। अब देखिए बच्चों, उसके बाद गद्यांश की रेखांकित अंश का भाव स्पष्ट कीजिए। तो इसमें जो भी देखिए हमने आपको पहला मित्रता क्लियर करवा दिया, अब इसको आपका होमवर्क है, जैसा कि हमने पहला आपको क्लियर करवा दिया, दूसरा आप लोग देख लीजिएगा, इसके लिए कोई समस्या नहीं है। अब देखिए दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पे अब आ गया आपका क्या, पद्य खंड। अभी तक क्या चल रहा था आपका गद्य खंड, अब आपका बच्चों आ गया पद्य खंड। पद्य खंड क्या है वो और खतरनाक है। देखिए यहाँ पे पद्यांश लिखा है, तो देखिए इसमें क्या कह रहा है कि चरण कमल बंदव हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिर लांघे, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरव सुने गूंगी पुन बोले, रंग चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणा मैं बार बार तिह पाई लगाई। तो ये क्या है, हमने आपको ब्रह्मास्त्र सीरीज शुरू किया है, आपको हम बताना भूल गए। तो ब्रह्मास्त्र सीरीज हमारा कक्षा दस के ही बच्चों के लिए है, जिनका जो सिलेबस है वो बड़ा स्मूथली रन कर रहा है ब्रह्मास्त्र सीरीज के अंदर, और अभी तक उसमें आपका काव्य खंड पूरा क्लियर हो चुका है। अब उसमें गद्य खंड शुरू करने की बारी है, जिसमें आपका अभी पहले हमने संस्कृत शुरू किया है, संस्कृत के जस्ट बाद हम आपका गद्य खंड शुरू करेंगे। तो जो भी बच्चे अभी तक जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा या जिन्होंने सब कुछ पढ़ लिया है, जो कुछ नहीं पढ़े उनके लिए हम सिर्फ वही चैप्टर, वही टॉपिक, वही खंड पढ़ा रहे हैं जो पेपर में आएगा, और जो सब कुछ पढ़ लिए उनका रिवीजन हो जाएगा। तो आप लोग ब्रह्मास्त्र सीरीज को जरूर से जरूर फॉलो करें। उसके बाद देखिए क्या है कि उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। अब संदर्भ क्या होगा कि व्याख्यात्मक पद्यावतरण खंड, या यूं कहें कि ये जो हमारा पद्यांश खंड है तो इसमें आप ये भी लिख सकते हैं कि जो पद्य खंड है उसके जो लेखककार हैं वो सूरदास जी हैं तथा ये सूरदास के पद से उद्धृत है। और रेखांकित अंश की व्याख्या में क्या होगा, तो चरण कमल बंदव हरि राई की भगवान हरि के जो चरण के समान कमल हैं उनकी मैं बार बार पूजा करना चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि जाकी कृपा पंगु गिर लांघे, क्योंकि जिनकी कृपा होने से पंगु मतलब जो कि हमारा क्या होता है, लंगड़ा व्यक्ति वह भी पूरे पहाड़ को लांघ सकता है, अंधे को सब कुछ दर्शाई, अंधा सब कुछ देख सकता है, बहिरो सुने, बहरा व्यक्ति सुन सकता है, गूंगा बोल सकता है, और रंक मतलब दरिद्र व्यक्ति भी छत्र धराई राजा के समान धनवान हो सकता है। तो सूरदास जी कहते हैं कि हे मेरे करुणामय स्वामी, मैं आपके बार बार बंदौती पाई, आपकी चरणों की बार बार पूजा करना चाहता हूँ। ये इसकी व्याख्या हो गई। और उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, तो चरण कमल बंदव हरिराई, जिनके चरण कमल के समान है, मतलब रूपक अलंकार इसमें साफ साफ दिख रहा है। अथवा देखिए कि क्या दिया गया है कि सुनि सुंदर बैन सुधारस सान सयानी है जाने की जानी भली, तिरछे करि नयन तिन्ह समुझाई कछऊ मुसुकाई चली तुलसी तेहि अवसर से ही रवै अवलोकति लोचन लाहू अली, अनुराग तड़ाग में भानुदय बिगसी मनु मंजुल कंज कली। तो ये कहाँ से लिया गया है, वन पथ पर का ये जो आखिरी आपका खंड है, तुलसीदास जी ने, कक्षा दस के बच्चे ध्यान दें, वन पथ पर आपका सेकंड चैप्टर है काव्य का, जिसके तुलसीदास जी लेखक हैं। पहले धनुष भंग है, फिर वन पथ पर है, वो भी आपका ब्रह्मास्त्र सीरीज के अंतर्गत अपलोड है। ब्रह्मास्त्र को फॉलो करें, सत्तर में सत्तर लाएं, ये हमारी गारंटी है हमारे तरफ से, या ये कहें कि आपके तरफ से। अब अगला देखिए, इसमें भी वही है, पद्यांश का संदर्भ कीजिए। तो संदर्भ में क्या होगा कि व्याख्या पद्यावतरण खंड जो है यह हमारे हिंदी आरोही पुस्तक के अंतर्गत वन पथ पर नामक शीर्षक से लिया गया है, जिसके रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। इसके अंश की व्याख्या करना है तो व्याख्या में क्या है कि माता सीता जब वनवास के लिए निकलती हैं तो वो क्या करती हैं, माता सीता जो है वो जब वनवास के लिए निकलती हैं राजमहल से, तो जब वो जा रही होती हैं रास्ते में तो कुछ सखियां उनसे पूछती हैं कि ये जो आपके साथ चल रहे हैं ये आपके कौन है, अर्थात भगवान श्री राम की ओर संकेत करती हैं वो सखियां। तो माता सीता जो है वो थोड़ा सा शर्माते हुए उनको इशारे में बताती हैं, वही लिखा गया है।
कि सुन सुंदर बैन सुधारस साने, कि इतने सुंदर वचनों को जो कि अमृत के समान, सुधा मतलब अमृत के समान भीगे हुए हैं, उनको सुन के सयानी मतलब चतुर जानकी क्या कहती हैं कि तिरछे कर नयन तिन्हे, अपने नयनों को तिरछा करती हैं, मतलब तिरछे नयन से राम जी की ओर देखती हैं और उनको मुस्काते हुए कुछ ना कुछ समझा देती हैं। और जब आप किसी को तिरछा करके मुस्कान से देख लीजिएगा मुस्कुरा के, तो वो क्या होगा आप लोग समझ सकते हैं। बस वही कुछ इशारों में माता जानकी बता रही है। तो उस समय का दृश्य क्या है, अनुराग तड़ाग में भानुदय बिगसी मनु मंजुल कंजकली, कि उस उस समय अनुराग तड़ाग, तड़ाग मतलब तालाब, प्रेम रूपी तालाब में भानुदय मतलब कमल रूपी जो सूर्य है उसका उदय हो रहा है, और बिगसी मनु मंजुल कंजकली, और सब की जो आंखें हैं वो बिल्कुल भंवरे के समान लग रही हैं। इसका अर्थ यही होगा। अब अनुराग तड़ाग तथा मनु मंजुल कंजकली में कौन सा अलंकार है? तो अनुराग तड़ाग मतलब प्रेम रूपी सागर, जहां रूपी मतलब रूपक अलंकार, और मनु मानो जनु जानो मतलब उत्प्रेक्षा अलंकार। तो दोनों का अलंकार आपको स्पष्ट हो गया होगा। टाइम बहुत तेज चल रहा है, प्रश्न तीन की ओर अग्रसर होते हैं। और क्या कह रहा है प्रश्न तीन में बच्चों, तो प्रश्न तीन आप लोग ध्यान से देखिए। प्रश्न तीन में आपको दिख रहा होगा कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में किसी एक का संदर्भ अनुवाद कीजिए। अब आइए इसके अनुवाद की बारी है। तो ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषाश्च केंद्र स्थली अस्ति इत एव संस्कृत वाङ्मयं संस्कृतेश्च आलोक सर्वत्र प्रसिद्ध। तो ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति कहाँ से लिया गया है? आपका वाराणसी का पैराग्राफ है, जिसमें आज ही ब्रह्मास्त्र सीरीज में आपका वाराणसी नामक चैप्टर अपलोड करवाया गया है, वहां से आप इसको जाके पढ़ सकते हैं। और दूसरा में देखिए बच्चों, दूसरे में आपका अथवा है कि मानव जीवनस्य संस्करणम संस्कृत, ये आपका भारतीय संस्कृत के अंतर्गत आपका खंड आता है। और इसके अंतर्गत क्या आता है, एक चीज आपको ध्यान रखना है कि संस्कृत में आपको सिर्फ संदर्भ लिखना है, प्रसंग संस्कृत में नहीं होता, संदर्भ के बाद डायरेक्ट व्याख्या हो जाती है। तो उसमें आपका जो इसका है, इसका भी हमारे चैनल पे ही अपलोड है, उसका व्याख्या मिल जाएगा। अब देखिए बच्चों अगला क्या है, अगला हमारा जो प्रश्न चार है वो हमसे कहता है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का साथ संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो इसमें पहला देखिए, चाहे आप लोग देखिए ये बहुत बेहतरीन होता है कि जैसे आप लोग देखिए यहाँ पे जो ऊपर वाला है, ये देखिए यहाँ पे संस्कृत गद्यांश जो है, इसको जब ये थोड़ा बड़ा है, इसको निपटा के जब आप लोग नीचे आए तो दिए गए संस्कृत पद्यांश में किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो ये छोटा रहता है, नंबर दोनों का बराबर, देखिए यहाँ भी पांच नंबर मिलेगा आपको और वहां भी आपको पांच ही नंबर मिलेगा। तो इसको करने में आपको ज्यादा आसानी रहती है। और इसमें देखिए इसमें क्या है, इसमें भी देखिए यहाँ पे दो आपको दिए गए हैं, दो आपको देखिए बड़े आराम से दिख रहे होंगे। दोनों में क्या है, दोनों ही आपके यहाँ पे पद्य के जो खंड हैं वो दिए गए हैं, जिसमें क्या है कि मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा ना शोचति, कामम हित्वार्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेति। तो ये आपका कहाँ से लिया गया है बच्चों, तो ये जो है ये आपका जीवन सूत्राणि से लिया गया है। हित्वा मतलब होता है त्यागना, क्या त्याग के हम सुखी रह सकते हैं, जिसमें यश के द्वारा प्रश्न पूछे गए थे, युधिष्ठिर जी उसका जवाब दिए थे। चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगा, एक बार चैनल पे जरूर विजिट करें। तो वही इसमें प्रश्न उत्तर दिया गया है, जिसमें कहते हैं यश पूछते हैं तो युधिष्ठिर बताते हैं कि हम लोग अपने मान मतलब अहंकार को त्याग करके सबके प्रिय हो सकते हैं, और क्रोधम हित्वा ना सोचती, और क्रोध को त्याग करके हम लोग शांति को प्राप्त कर सकते हैं। कामम हित्वार्थवान भवति, काम मतलब कि अपनी इच्छाओं को त्याग करके हम लोग हित्वार्थवान मतलब धनवान हो सकते हैं। और लोभम हित्वा सुखी भवति, अपने अंदर के लोभ लालच को त्याग करके हम लोग सदा के लिए सुखी हो सकते हैं। अथवा सर्वे भवन्तु सुखिना मतलब सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। तो ये भी आपका भारतीय संस्कृत का अंत वाला जो कि क्या है, अंत में ही आपको देखने को मिल जाएगा। उसमें क्या बताया गया है कि सर्वे भवन्तु सुखिना, कि सभी सुखी रहें, और सर्वे सन्तु निरामया, सभी निरोगी रहें, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, और सभी क्या रहें, सभी का कल्याण हो, ऐसा हम लोग देखें। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत, और कोई भी दुखी ना हो, इसका यही अर्थ हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, अब इसके बाद में हमारा आगे हम लोग बढ़ते हैं अपने पेपर में। तो खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में किसी एक का उत्तर देना है। हम लोगों का जो खंड काव्य है वो क्या है, तो हम लोगों का खंड काव्य आप लोगों को, जैसा कि हम लोग मान लीजिए कि अगर जो अयोध्या के बच्चे हैं, या यूं कहें कि और भी कई जगह जहां भी हमारा जय सुभाष खंड काव्य चलता है, मुख्य रूप से जय सुभाष ही है, और बाकी हमारे जहां के भी प्यारे प्यारे बच्चे हमको देख रहे हैं, उन सभी का जल्द से जल्द ही खंड काव्य भी अपने चैनल पे अपलोड हो जाएगा। और ब्रह्मास्त्र सीरीज के अंतर्गत आपको जय सुभाष देखने को मिलेगा। तो जहां के बच्चे भी हमारे जय सुभाष वाले हों वो ब्रह्मास्त्र सीरीज के अंतर्गत जाके उसको फॉलो जरूर करें। उसके बाद देखिए बच्चों, अगला हमारा प्रश्न क्या कहता है। अगला हमारा जो प्रश्न है लास्ट में, यहाँ पे अब हम लोग अपने पेपर के लास्ट चरण में आ गए हैं। तो प्रश्न छह, प्रश्न छह में क्या है, दिए गए लेखकों में किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। इसमें भी जीवन परिचय का महासीरीज जो हमने आपको स्टार्टिंग में ही अवगत कराया था, उससे आप लोग जाके उसी में आप लोग जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय देख सकते हैं, वो अपलोड हो गया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का दो चार दिन में भी अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका एक तो फंस गया भाई, देखिए तीन है, एक अगर फंस जाएगा तब भी नंबर उतने ही मिलेंगे। और लिखना भी क्या है, एक प्रमुख, देखिए यहाँ लिखा है एक प्रमुख, एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए, तो जिसका भी याद हो तो एक तो मिल गया ना। अब एक में क्या है, ये आपका फायदा हो गया। और देखिए उसके बाद दूसरा क्या है, प्रश्न छह का खा क्या कहता है कि दिए गए कवियों में किसी एक का जीवन परिचय देते हुए अपनी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। तो इसमें आप लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि जीवन परिचय की महासीरीज में गोस्वामी तुलसीदास, सुमित्रा नंदन पंत और महाकवि सूरदास तीनों लोगों का जीवन परिचय अपलोड हो गया है अपने channel R S P study point पे। वहां से आप लोग जाके बड़े आराम से देख सकते हैं। उसके साथ साथ शॉर्ट ट्रिक भी जल्द से जल्द अपलोड हो रही है, जिसमें गोस्वामी तुलसीदास जी की हो चुकी है और सूरदास जी की भी हो चुकी है। तो शॉर्ट में भी आप लोग याद कर सकते हैं, जिसमें चार लाइन यही है तुलसीदास जी का कि पिता आत्मा राम द्विवेदी, माता जिनकी हुलसी थी, राजापुर के कवि तुलसी थे, मन में भक्ति राम की थी, ब्रज भाषा और अवधी भाषा पर अधिकार भी जिसका था, पत्नी थी रत्नावली और दास भक्ति वह तुलसी था। चार लाइन याद कीजिए। अगर मान लीजिए थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम हुई तो R S P study point channel अपने चैनल पे विजिट करके इनका जीवन परिचय का शॉर्ट ट्रिक जो कि तीन मिनट में ही है, इससे कम भी नहीं मिल पाएगा भाई, तीन मिनट बहुत कम होता है, तो उसमें ही हमने आपका इसको कंप्लीट करवा दिया है। बाकी डिटेल में देखना है तो जीवन परिचय की महासीरीज में आप लोग जा सकते हैं। अब प्रश्न सात की बारी, तो अपनी पाठ्य पुस्तक में से किसी कंठस्थ कोई श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। कंठस्थ लिखना है मतलब मुंह जवानी जो याद हो आपको। तो कंठस्थ वाले में हम लोग क्या कर सकते हैं कि जो इस पेपर में ना आया हो। अब इसमें देखिए सर्वे भवन्तु सुखिनः वाला आ चुका है, जिसका हमने ऊपर अभी आप लोगों को अर्थ समझा दिया। अब वाराणसी में जब आप लोग जाएंगे तो लास्ट में आपको श्लोक मिलेगा कि मरणम मंगलम यत्र विभूतिश्च विभूषणम कौपीनम यत्र कौसेयम सा काशी केन मीयते। तो इसको जब आप लोग लिख देंगे तो ये आपका काम हो जाएगा। तो भारतीय संस्कृत और मरणम मंगलम ये दोनों अगर आप लोग याद कर लेंगे वाराणसी का, तो एक कोई फंस जाएगा जरूर। और इसको बढ़िया लिख के प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि पेपर में एग्जामिनर के सामने जब चेक करता है किताब उताब रखी रहती है, जो है बढ़िया से आप लोग अपनी प्रेजेंटेशन दे दें।
पेपर के बिल्कुल अंतिम पड़ाव में आ गए। प्रश्न आठ में देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। तो इसको संस्कृत में ही लिखना है, सबसे बड़ी समस्या आपके लिए ये है, और संस्कृत में ही हम इसको आपका अगर उत्तर बताएं तो देखिए पहला क्या है, भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, की भारतीय संस्कृत का मूल क्या है, उसका जो रहस्य है मेन वो क्या है। तो भारतीय संस्कृत हमसे कहती है कि जो हमारा ईश्वर है वह एक है, केवल एक है। इसका संस्कृत में आपका अर्थ क्या हो जाएगा कि विश्वस्य अस्त्रष्टा ईश्वरः एक इव इति भारतीय संस्कृते मूलम। तो ये तो हमने आपको संस्कृत में इसका जो कि उत्तर है वो बताया है। क्या बताया कि जब आप लोग अपना भारतीय संस्कृत खोलेंगे तो वहीं पे दूसरे पैराग्राफ की पहली लाइन में ही आपको इसका आंसर मिल जाएगा। पूर्व राजा का आसीत दूसरा, तो पूर्व राजा एकः भारतीय वीरा आसीत, आसीत मतलब थे। पुरुराज कौन थे? तो पुरुराज एक भारतीय वीर थे। तो पुरुराजा का आसीत कौन थे? तो पुरुराजा एक भारतीय वीरा आसीत। अंत में चंद्रशेखर का आसीत, चंद्रशेखर कौन थे? तो चंद्रशेखर प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त आसीत, मतलब प्रसिद्ध क्रांतिकारी और देशभक्त थे। वीरः केन पूजते, वीर क्या पूजते हैं? तो वीरः वीरेण पूजते, वीरों के द्वारा ही वीरों की पूजा होती है। पेपर का अंतिम प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। निबंध भी आपका जल्द ही ब्रह्मास्त्र सीरीज के अंतर्गत अपलोड हो जाएगा, वहां से आप लोग देख लीजिएगा एक बार जरूर से। बाकी इंपॉर्टेंट की बात करें तो जनसंख्या, लाभ हानि और पर्यावरण संरक्षण के उपाय, ये दोनों आप लोग जरूर से जरूर याद कर लीजिए, जिसको कि हम आपके लिए हाईलाइट करवा दे रहे हैं। और उसके बाद देखिए बच्चों, तो ये पर्यावरण संरक्षण के उपाय और जनसंख्या लाभ हानि, अगर ये दो आप याद करेंगे तो आपको नौ गुणे एक मतलब नौ नंबर मिल जाएंगे, इतना बड़ा फायदा आपका होगा। तो इसको लिखने का पूरा ट्रिक होता है, उसके लिए जल्द ही हम आपको वीडियो लेके आएंगे। बाकी जो भी हमारे ये पूरा चैनल है, अगर आपको ये पूरा समझ में आया, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हुई, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और और भी अपने हिसाब से जो भी हमारे लायक कमेंट हो, जैसा भी समझाया हो, कोई समस्या हो तो कमेंट में पूछें, नहीं तो फिर ऐसे ही चैनल पे आने वाली वीडियो पे बने रहें। आप लोगों को स्क्रीन पे लास्ट में हमारे चैनल का लोगो दिख रहा होगा, वहां से जाके मेन चैनल पे विजिट करें और पूर्णांक सत्तर में सत्तर आप लोग बड़े आराम से ला सकते हैं यदि ब्रह्मास्त्र सीरीज को आप लोग फॉलो करेंगे। तो इसी के साथ चलिए बच्चों, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।